कि एगाइज वन मोर वीडियो और आज का जो सेशन है यह वाला इसके अंदर में आपको दो ऐसे स्टॉक प्रता हूं जिसमें बहुत बड़ा पॉजिटिव ब्रेकाउट दिखा है मैंने काफी लंबी कॉंसलिडिशन के बाद दिखा है तो शायद आपको थोड़ा अपस्वि करो कि कम प्रेडिक करो कोई पोजिशन बनाओ उसको छोड़ दो दस बारा दिन के लिए और उसमें आपको अच्छा स्विंग अगर दिन के लोग पे जाके बंद होता तो हम उसको कह सकते थे कि ब्रेकडाउन हुआ है इसा को ब्रेकडाउन हुआ नहीं है ठीक है उसके आपिस उपर आ गया सब्सक्राइब करेक्शन थोड़ा कम है मुझे अपसाइट पंदरा सो रुपे लग रहा है नीचे चार सो पॉइंट लग रहा है तो आपको बड़ा गेम खेलना चाहिए अपसाइट के लिए ठीक है अभी जो स्टॉक के बारे में बता रहा हूं उसके 1696 और 52 लो है 1002 और बहुत ही बड़े कॉंसलेडेशन के बाद इसमें बड़ा ब्रेक आउट दिखा है आपको यह लेके डेफिनेटली जाना चाहिए 10 से 12 दिन के लिए या तो पार दस दिन के लिए क्योंकि हाई बीटा स्टॉक के शायद जाधा रिटन आपको तुनत मिल तो यह मारे मैं खाली एजुकेशन परपास के लिए शेयर कर रहा हूं ठीक है तो मुझे लग रहा है यह उपर जाएगा इसने में आपको बता रहा हूं तो आपको यहां से मिनिममम 25 से 30 पॉइंट का स्टॉप लोस लगाना है स्टॉप लोस मिन स्टॉप लोस में कोई करे क्योंकि बहुत वड़े कर्थे को जुट अबहुत है और एकाई भार देखा है तो यह सिरयाराण ट्रांसपोर्ट फाइनांस और एगर आप त्रेस करोगे तो आपका आई डिया जाएगा यह मेरे में रहता नहीं है बट कभी-कभी मैं इसमें नजर माल लेता हूं ठीक है और एक मेरे रडार में है टीसे एक्स्प्रेस वह भी बहुत अच्छा ब्रेकाउट देश सकता है अभी आप उसको रख सकते हो तो यह जो दो स्टॉक्स तीन स्टॉक्स मैंने बता है उसमें से दो बैंक और दूसरा है स्रीनार्म ट्रांस्पोर्ट फाइनांस मैं आपके सथ शेयर करता हूं जस्टमेंट स्क्रीन आपको थोड़ा आइडिया आजाएगा आप थोड़ा ध्यान से देखना यह मैं कुछ अभी उस पर रिसर्ची कर रहा था कुछ मुझे इस तरीके से पैटन तो अगर देखो तो 1500 रुपे तक की मुमेंट आपको मिल सकती है तो डाउंसाइट 25 रुपे का है अपसाइट बढ़ा है अगर डेली टाइम प्रेम का चार्ट देखे तो अगर 15 मिनिट करते हैं तो भी आपको बड़ा फीज दिखेगा डेली टाइम फ्रेम में भी अच्छ लाइन चार्ट रखना चालू कर दिया है केंडल समझ में आता है तो मुझे यहां पर ब्रेक आउट देख रहा है यह इसका भी पॉजिटिव स्विंग है एडी एक्स भी प्लस है तो तीनों पारामिटर में फिट बैट रहा है बाइंग करने के लिए तो आप इसको कि देखो इसमें समधने जैसा क्या है आपको यहां पर करेक्शन फेज आया था डेरी टाइम पर दीरे-दीरे एक्जास्ट हो रहा है ठीक है और अभी यह एक फेज में मुझे लग रहा है यहां पर चांस ले लेना चाहिए आपको उतना अच्छा मोमेंटम दिख नहीं रह है तो यह जोन क्रॉस करने के बाद मुझे लग रहा है तो आप इसको प्ले कर सकते हो जस्ट मेंट और इस तरीके से कुछ इसको प्ले कर सकते हो इस तरीके से ठीक है क्योंकि नीचे से जो आज कर्रेक्शन आया इस वेरी शॉकिंग तो मुझे लग नहीं रहा था आएगा बट आया तो यह इस तरीके से को मूब कर सकता है तो आप इसको कुछ पचास से साट पॉइंट मिनिमम मुझे लग रहा है यहां से अगर आना हो तो आएगा ठीक है तो आप इसको लेके जा सकते हो ठीक है तो यह इस तरीके से और इसका पहला बेज होगा मेरे इसाब से तो आपको यह लेकर जा रहा है मिनिममम पचास से सौ रुपे के लिए छोटा खेलना है तो दस-पंद्रा पांट पैसे मिलेंगे आपको वह भी एक रिस्की है बड़ एक प्योर है एक सिर्राम ट्रांस्पोर्ट है दूसरा यह ठीक है आप इसको लेके जा सकते हो जैसे कि मैंने एक्सिस में भी आपको कहा था सिर्फ पांच रुपे के स्टॉप लॉपे मिले तो उससे अच्छा क्या है ठीक है तीनो चारो स्टॉक नीचे स और निफ्टी में सिर्फ और आटरा हजार पॉइंट के स्टॉप लॉस ते मुझे अटरा जार चेसो अटरा चेसो पांच दिख रहा है अगर अगर तीन चार्ट के पॉइंट्स स्टॉक के पॉइंट तोड़े गड़बड़ा गए एक बजात पहना है तो बजात प्रिंस अभी के लिए उनसे दूर रहना ठीक है तो अगर आप इंवेस्टर हो ट्रेडर हो तो भी अगर आपको प्रॉफिट बुक करना है तो दोनों स्टॉक में प्रॉफिट बॉक कर सकते हो क्योंकि बहुत बड़ा ब्रेक्डाउं दिखा है मुझे खाली मैं जिस्ट ओवर्यू स्टॉक्स आपको बहुत अच्छा गेन देखे जाते हैं और पिरिट अफ टाइम ठीक है सो तिल देन टेक के बबाई और कीप लर्निंग कीप अच्छा लग रहा है यह सब तो आप दूसरे को भी श्यार कर सकते हो और हाँ पहला आइकन दबादो ताकि आपको नोटिपिकि द्टी इसेने ते को और सित आपको नोट आपके न क्वे शाले कर सकते हैं यह सुआ तो आपको टूस।